हरतालिका तीज की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। क्या आप लोगों को पता है कि महादेव भोले बाबा को एक कौन सा ऐसा प्रिय फल है जो कि हमें हरतालिका तीज के दिन चढ़ाना चाहिए? जैसा कि आप लोगों को पता है और जितने भी माताएं हैं उनको भी पता होता है कि हम हरतालिका तीज के दिन महादेव को पांच प्रकार के फल चढ़ाते हैं। लेकिन बहुत सारे महिलाएं ऐसे हैं जो कि वो इस तरह की गलतियां कर देते हैं कि जो महादेव का प्रिय फल है वो हम चढ़ाना भूल जाते हैं। तो आप लोग लास्ट में कमेंट में यह बताइएगा कि जो मैं फल आपको बताने वाला हूँ उसके बारे में आप लोगों को पता था या नहीं पता था। जैसा कि देखिए मार्केट में जो उपलब्ध होता है हम लोग नॉर्मली वही फल महादेव को चढ़ा देते हैं, जैसे कि केला हो गया, सेब हो गया, अनार हो गया, नारंगी हो गया, अंगूर हो गया, इस तरह के पांच फल हम लोग महादेव को चढ़ाते हैं। लेकिन जो महत्वपूर्ण फल होता है, महादेव का प्रिय फल होता है, वो है धतूरा, और वो धतूरा को हम लोग काउंट करना भूल जाते हैं, हम लोग उसे गिनते ही नहीं है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब हरतालिका तीज के दिन आप पूजा अर्चना कर रहे हैं तो धतूरा महादेव को जरूर चढ़ाइएगा। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमः।